हेलो, बच्चों कैसे हो? बच्चों, आज हम पाठ पढ़ रहे हैं बंदर और गिलहरी। देखो बच्चों, बंदर और गिलहरी इस पाठ में क्या करते हैं कि वो बंदर की इतनी लंबी पूंछ है कि उसकी पूंछ नीचे लटकी रहती है और गिलहरी उसे झूला समझ लेती है कि ये झूला यहाँ कैसे लगा और वह उस पर झूलने लगती है। लेकिन बंदर को गुदगुदी भी होती है। जब हम किसी की कोई चीज़ अचानक छूते हैं तो गुदगुदी होती है ना, उसी प्रकार से बंदर को भी गुदगुदी होने लगी। अब देखो, हम पाठ पढ़ते हैं। बंदर और गिलहरी। एक बंदर पेड़ पर बैठा था। बंदर की पूंछ बहुत लंबी थी। इतनी लंबी थी कि ज़मीन तक लटक रही थी। एक गिलहरी ज़मीन पर उछल कूद कर रही थी। देखो बच्चों, यहाँ क्या कहा गया है? यहाँ ये कहा गया है कि एक बंदर पेड़ पर बैठा हुआ था और उसकी पूंछ बहुत लंबी थी। वो इतनी लंबी थी उसकी पूंछ कि वो पेड़ से नीचे लटक रही थी, ज़मीन तक लटक रही थी। और ज़मीन पर, यानी पृथ्वी पर एक गिलहरी उछल कूद कर रही थी। वह गिलहरी क्या कर रही थी? उछल कूद कर रही थी। तो जब वो उछल कूद कर रही थी बच्चों तो देखो फिर क्या होता है? ये देखो, अचानक उसे पूंछ दिखाई दी। उसने सोचा कि झूला कहाँ से आया? क्या सोचा उसने कि यह झूला कहाँ से आ गया? और थोड़ी देर पहले तो नहीं था। उसने ये सोचा कि ये झूला पहले, यानी थोड़ी देर पहले तो नहीं था, लेकिन अभी कहाँ से आ गया एकदम से? तो वह पूंछ पर चढ़कर झूलने लगी। उसने सोचा, जब यहाँ झूला लगा है तो चलो मैं इस पर झूल लेती हूँ, और वह उस पर चढ़कर झूलने लगी। बंदर को गुदगुदी हुई। जब वह झूल रही थी पूंछ पर तो बंदर को गुदगुदी हुई, और बंदर को जब गुदगुदी हुई तो उसने नीचे झाँक कर देखा। वह हंसकर बोला, बहन क्या कर रही हो? बहन गिलहरी, तुम ये क्या कर रही हो? मुझे गुदगुदी हो रही है। गिलहरी चौंकी, बंदर भैया यह तुम हो?
तो गिलहरी ने क्या कहा कि बंदर भैया, ये तुम हो। मैं तो तुम्हारी पूंछ को झूला समझकर झूल रही थी। मैं तो तुम्हारी पूंछ को झूला समझ रही थी कि एक झूला कहाँ से और मैं इस पर झूलने लगी। बड़ा मज़ा आ रहा था। बंदर भैया, मुझे झूलने में बड़ा मज़ा आ रहा था। और गिलहरी हंसती हुई पेड़ की डाली पर चढ़ गई। गिलहरी कहाँ चली गई? पेड़ की डाली पर चली गई। देखो बच्चों, जब हम किसी से प्रेम करते हैं, किसी के साथ रहते हैं तो क्या होता है, वो हमारी कुछ गलतियों को माफ़ भी कर देता है। जिस प्रकार से यहाँ बंदर और इसमें हुई गिलहरी में। गिलहरी पूंछ को झूला समझकर झूलने लगी और झूलते झूलते जब बंदर को पता चला कि उसकी पूंछ में गुदगुदी हो रही है तो उसने नीचे झाँक कर देखा तो गिलहरी उसकी पूंछ पर झूल रही है। तो झूलते झूलते जब उसने बंदर ने उससे कहा है हंसकर कि गिलहरी बहन, क्या कर रही हो? मुझे गुदगुदी हो रही है। गिलहरी चौंक गई कि ये क्या हुआ? ओ बंदर भैया, ये तुम हो। मैं तो तुम्हारी पूंछ को झूला समझकर झूल रही थी, पर बड़ा मज़ा आ रहा था झूलने में। और गिलहरी हंसती हुई पेड़ की डाली पर चली गई। गिलहरी को झूलने में तो बड़ा मज़ा आ रहा था, लेकिन वह जब बंदर ने उसे कहा कि मुझे गुदगुदी हो रही है तो वह और नहीं झूल सकी और हँसते हुए पेड़ पर चली गई। बच्चों, इस पाठ को आप पढ़ेंगे और अच्छे से इसके सारे शब्दों को समझेंगे, ठीक है? और इसके चित्र भी बनाएँगे कॉपी में, ठीक है? धन्यवाद।